सब्सक्राइब कर लें टेक्टू गिलाइड चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ऐसी और वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों सवागत है आपका मेरे यूटीब चैनल टेक्टू गिलाइड में और आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ Realme 2 Pro की कुछ कमियों के बारे में तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि हर कमपिनी सोचती है कि अपने कस्टूमर को एक परफेक्ट डिवाइस दिया जाए लेकिन यार हर डिवाइस परफेक्ट डिवाइस नहीं हो सकता इसमें कुछ ना कुछ कमियों जरूर छूट जाती है तो उन्हीं कमियों को मैंने एनलाइस किया और मैंने जाना कि Realme 2 Pro के अंदर में भी काफी सारी कमिया है और इस वीडियो को बनाने का सिर्फ एक ही मकसद है क्योंकि यार आप बहुत मैनस से पैसा कमाते हो तब जाके एक स्मार्ट फोन करीते हो और फिर भी आपको उसमें कमियां मिल जाएं फिर आप कहो के यह फोन तो यार मेरे लिए नहीं था लेकिन मैंने ले लिया इसी वज़े से इस वीडियो को बनाया मैंने अगर वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक कर देना शेयर कर देना और सब्सक्राइब तो करी लेना मेरे यूट्यूब चैनल को क्योंकि आपके लिए मैं ऐसी टेक वीडियो लेके आता रहता हूं तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं इस वीडियो को दोस्तों रियल्मी 2 प्रो के अंदर में जो पहली कमी आपको देखने को मिलेगी वो है इसका जो फ्रेंट कैमरा है 16 मेगा पिक्सल का उसके अंदर में आपको कोई भी फ्लेश का ओप्शन देखने को नहीं मिलने वाला है कंपनी ने इसमें एक डिस्प्लेश दिया हुआ है वो आप जानते हैं यार लो लाइट में इतना अच्छा वर्क नहीं करता है और आपको इसमें इसके जो फ्रेंट कैमरा है उसमें फ्लेश देखने को नहीं मिलने वाला है अब जो दूसरी कमी है मेरे अकॉर्डिंग वो है इसमें आपको 3500 mAh की बैटरी मिलती है चलो ठीक ह लेकिन अगर कमपिनी चाहे तो इसे अपडेट के थू इसे अनेबल कर सकती है क्योंकि यार जो प्रोसेसर है स्नेपड्रेगन 660 वो अपने आप में कैपिवल है फास्ट चार्जिंग के लिए अब दोस्तों जो तीसरी कमी है मेरे अकॉर्डिंग वो है इसमें यूस्वी ट मोटरोला बन पावर उस फोन के अंदर में भी आपको यूस्वी टाइप-C पोर्ट देखने को मिल जाता है और उसके बाद में दोस्तों जो तीसरी कमी है चौती कमी है और मेरे अकॉर्डिंग वो काफी बड़ी कमी है वो है नोटिफिकेशन लेट का इसमें ना होना तो द दोस्तों जो पांचमी कमी है मेरे अकॉर्डिंग वो रह गई इसमें एफम रेडियो का ना होना इसमें आपको एफम रेडियो का सपोर्ट भी नहीं मिलने वाला अगर आप यूस करते हैं कोई थर्ट पाइटी अब तो सायद आपको मिल जाए तो ठीक है परना फिर इसमें इन विल्ट फेम रेडियो आपको नहीं मिलेगा और चट्वी जो दोस्तों कमी है वह एज की यूई दोस्तों इसमें आपको पूर का कलर्वूएस 5.2 देखने को मिलता है तो आपको पता होगा कलर व यह अपना Snapdragon 660 इसमें धमाली कर देता और बहुत ही अच्छी performance देखने को मिल सकती थी आपको अब दोस्तों यह साथ मी जो कमी है वो मेरे recording तो कमी है और हो सकता है कि यह percent to percent depend करता है कि कमी है या नहीं क्योंकि अगर किसी को अच्छा लुक बाला मुबाइल चाहिए तो लुक के मामले में बहुत अच्छा दिखता है लेकिन जो इसका बैक और फ्रेम जो बना हुआ है वो एक polycarbonate बैक है और polycarbonate प्लास्टिक है अगर आप इस फोन को गिराद हो गए या माल लीजिए आपके आसे फिसल जाता है तो ये फोन डेमेज हो सकता है इसके लिए आपको एक back cover जरूर लगा के रखना पड़ेगा इस फोन के उपर और हो सकता है company आपको एक back cover प्रोबाइड कर दे इस फोन के डब्बे के अंदर ही तो चलिए दोस्तों कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो अगर क्यों अच्छा लगा हो तो इसे like कर देना, share कर देना और subscribe तो करी लेना मेरे YouTube चैनल को यार क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूं तो चलिए दोस्तों मिलता हूं आपसे अगली ऐसी एक latest वीडियो में तब तक के लिए जय जवान जय किसा मैं एक चाहा हूं चैनल को ओडोँ तो क्योंकि मताधना सब्स